आप सभी कक्षा सातवीं के छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा सातवीं जो आपका विषय अंग्रेजी है उसके प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 प्रोजेक्ट कार्य का संपूर्ण हल देने वाले हैं। जिसके बाद छात्रों आप 20 में से 20 नंबर लेके आओगे अपने इस प्रोजेक्ट वाले कार्य में, आपके टीचर आपको 20 में से 20 नंबर देंगे, ठीक है। तो आपको अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना है, जिससे आपके दोस्तों की भी हेल्प हो सके और वो भी अच्छे नंबर ला सकें। तो यहाँ पर आप महत्वपूर्ण निर्देश सिंपली पढ़ लीजिएगा खुद से, ठीक है। हम देखते हैं सेक्शन बी का जो आपका कार्य है वो। तो आपका यहाँ पर छात्रों पहला क्वेश्चन है वो है make a list of twenty things found in और अराउंड योर हाउस. मतलब अपने घर अथवा घर के आसपास पाई जाने वाली किन्हीं 20 वस्तुओं की सूची बनाइए। मतलब आपको किन्हीं ऐसी 20 वस्तुओं की चीज़ों के नाम लिखना है जो कि आपके घर के आसपास पाई जाती हो, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट हो जाएगी चेयर, कुर्सी आपके आसपास पाई जाती है। टेबल आप जानते ही होंगे आपके पास होती है। फ़ैन यानी पंखा। चौथा में आ जाएगा आपका कॉम्ब, ठीक है। पाँचवें में आपकी पेन यानी कलाम जिससे आप लिखते हो। छठवां आयरन यानी प्रेस। सातवां कप जिसे शायद आप मग्गा भी कहते हैं। आठवां की जिसे हम ताले की चाबी भी कहते हैं, ठीक है। ये आठ चीज़ें हो गई। आपको जैसे कि तैसे इन्हें आठ तक ऐसे कैसे उतार देना है। इसके बाद आपको नौवें नंबर पे लिखना है मैट, चटाई, टेन, प्लेट जिसे हम थाली भी बोलते हैं। इलेवन काऊ गाय, ठीक है। ट्वेल्व ब्राइड, तेरह का डॉग जानते होंगे, हॉर्स घोड़ा, कार क्या है, कार मीन्स कार ही बोलते हैं हम। तेरहवा का सॉरी डॉग, चौदहवा हॉर्स, पंद्रहवा कार, सोलहवा जाएगी लीफ यानी पत्ती, सत्रहवा नेस्ट यानी घोंसला, अठारहवा पॉट यानी घड़ा, उन्नीस यानी स्पून चम्मच, और बीस यानी कैंडल यानी कि आपकी मोमबत्ती जिन्हें आप जानते हो आपके आसपास होती है, ठीक है। तो आपको सिंपली पहले वाले क्वेश्चन के उत्तर में सात से आठ तक ये उतार देना है। उसके बाद नौ, दस, ग्यारह, बारह, उन्नीस, बीस में ये उतार देना है, ठीक है। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन नंबर बी है, using any ten of the above items complete the following tables. मतलब कि कोई क्वेश्चन हो या किसी प्रकार का डाउट, कोई कॉन्सेप्ट समझ में ना आ रहा हो, बोर्ड हो या चाहे जेई नीट, पढ़ाई से संबंधित अगर आपके साथ किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है तो डाउनलोड करें filo ऐप को। इस ऐप का डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बाकी आप इसे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर इसके बाद अपने मोबाइल नंबर से साइन अप करना होगा। फिर इसके बाद यदि आपको पढ़ाई से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है या फिर कोई क्वेश्चन सवाल समझ में नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन का फ़ोटो क्लिक करना है, उसके बाद उसे अपलोड करना है। मात्र 60 सेकेंड के अंदर पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। तो अभी डाउनलोड कीजिए filo, link in description. वस्तुओं में किन्हीं दस के उपयोग कर निम्न तालिका पूर्ण करें। तो आपको किन्हीं ये आपने 10 नाम बताए ना, यहाँ पर 20 नाम बताए, इनमें से किसी 10 का नाम आपको उपयोग करके यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम फर्स्ट में लिखेंगे, आपको लिखना है सेम टू सेम चेयर और यूजेस में लिखना है आपको इंडोर, इसमें कुछ नहीं करना। सेकेंड जो आपने फ़ैन लिखना है यहाँ पर एफ ए एन और इसमें लिखना है इंडोर, ठीक है, इंडोर लिखना है आपको, यूजेस में इंडोर और इसमें आउटडोर में आपको कुछ आउटडोर टिक कर देना है। कार वाले में, कार में आपको यहाँ पर खाली छोड़ देना है और यहाँ पर आउटडोर टिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद चौथा है आपका टेबल, तो टेबल में आपको यहाँ पर लिख देना है इंडोर, यहाँ पर आपको कर देना है खाली। सा-, पांचवा है आयरन, इसमें भी इंडोर, छठवें में भी आपको कप में इंडोर, ठीक है। सातवां है स्पून, स्पून में आपको यहाँ पर इंडोर, आठवें में डॉग को आउटडोर, नौवें में यहाँ पर खाली, यहाँ पर आउटडोर, लीफ में आउटडोर और टेन बर्ड में भी आउटडोर, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 2 है, draw the picture of rainbow and colour it, write the name of the colour in a rainbow, ठीक है। में आपको एक रेनबो बनानी है जिसे आप इंद्रधनुष भी कहते हो। तो आपको जैसा चित्र दिखा रहा है स्क्रीन पे, इस टाइप से सेम टू सेम यहाँ पर आप ऐसे ही एक इंद्रधनुष बना दीजिए अपनी कॉपी पे। यहाँ पर एक सूरज भगवान को, मतलब सूरज को यहाँ पर ऐसा बैठा दीजिए। यहाँ पर आप, अ, कर-, कलर कर दीजिए 7 कलरों से। यदि आपके पास कलर नहीं है तो आप पेंसिल से कलर कर सकते हो और नीचे हल्की हल्की सी घास बना दीजिए, ठीक है। आपका पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद आपका यहाँ पर बी है, क्योंकि आपका ये ए था दूसरे का, उसके बाद आपका बी है। तो छात्रों बी को देखने से पहले यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। ओके, अभी हम देख लेते हैं आपके बी नंबर के क्वेश्चन। यहाँ पर है write 5 sentence about the rainbow, मतलब कि आपको इंद्रधनुष के बारे में 5 वाक्य लिखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आंसर लिखना है। पहला इस टाइप से उतार देना आप, rainbow comes from the Latin word arcus flavus which means rainy arc. Okay, आपको सेकेंड पॉइंट लिखना है, looking at the rainbow is very soothing to our eyes and children get very excited seeing a rainbow in the sky, ठीक है। थर्ड पॉइंट आपको लिखना है, red colour rainbows formed after rainfall during sunrise. Fourth में आपको लिखना है, I ancient times rainbow was considered as a symbol of peace and harmony in the society. Okay, then इसके बाद आपका जो फिफ्थ है उसमें आपको फिफ्थ में लिखना है, when the sun is lower, ठीक है, lower the rainbow formed in the sky will be higher. Okay, तो छात्रों आपको इस टाइप से 5 पॉइंट भी लिख देनी है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करके के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।